हेलो स्टूडेंट, मैं सर्वेश कुमार मिश्रा। आज आप लोगों को ENERGY CONSERVATION-2 chapter का वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा। पहला चैप्टर है ENERGY CONSERVATION का, ऊर्जा संरक्षण इसको बोलते हैं। इस पूरे आ, बुक में हम लोग ऊर्जा को किस प्रकार से संरक्षित किया जाता है, किस प्रकार से उसका ऐसा उपयोग किया जाता है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा ऊर्जा की बचत हो और उसके कारण जितना भी हमारा नेचर है और नेचर पर इसका प्रभाव क्या है, हमारे कुछ एक्ट हैं ऊर्जा को बचत करने के लिए, उसके बारे में इस पूरे बुक में हम लोग पढ़ाई करेंगे। तो पहला चैप्टर है आप लोगों का basics of energy. Basics of energy में इस चैप्टर के अगर सिलेबस की बात करें तो इसमें सबसे पहले हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा क्लासिफिकेशन ऑफ एनर्जी, जिसमें प्राइमरी एंड सेकेंडरी एनर्जी के बारे में पढ़ना पड़ेगा, commercial and non commercial energy के बारे में पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद non renewable and renewable with special reference to solar energy के बारे में पढ़ना पड़ेगा, capacity factor of solar and wind power generation के बारे में हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा। दूसरे टॉपिक की बात करें तो इसमें ग्लोबल फ्यूल रिजर्व के बारे में पढ़ना पड़ेगा कि किस प्रकार से हम लोग फ्यूल को रिजर्व करते हैं और उसके माध्यम से हम लोग इक्विपमेंट में ऊर्जा संरक्षण का कार्य करते हैं। तीसरा टॉपिक है energy scenario in India and state of UP, sector wise energy consumption, domestic, industrial, agriculture and other sectors में किस प्रकार से हम लोग एनर्जी संरक्षण करते हैं, ऊर्जा संरक्षण करते हैं, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। एक छोटा सा टॉपिक है, आ, उसको हम लोग impact of energy uses on climate, मतलब कि जो हम लोग एनर्जी का उपयोग करते हैं वो हमारे पर्यावरण पर किस प्रकार से प्रभाव डालता है, उसको हम लोग इसमें पढ़ेंगे। मतलब टोटल मिला के हम लोगों को इस पहले चैप्टर में बेसिक्स ऑफ एनर्जी में चार पॉइंट को पढ़ना है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं एनर्जी। आप लोग जानते हैं कि एनर्जी जो होता है उसके माध्यम से हम किसी भी कार्य को आसानी से करते हैं, चाहे वो अपने मानव के द्वारा एनर्जी, मानव के द्वारा कार्य हो सके, मशीनों के द्वारा कार्य हो सके, या किसी भी ऐसे ऊर्जा के द्वारा कार्य हो सकता है। जैसे कि हम लोग सोलर एनर्जी की बात करते हैं, सोलर एनर्जी के को हम कन्वर्ट करके हम बहुत सारी उपयोगिता उस उस लेते हैं। तो हम लोग यहाँ पर एनर्जी को दो भागों में डिवाइड किए हैं, दो क्या तीन भागों में डिवाइड किए हैं, जिसमें कि पहला है प्राइमरी एंड सेकेंडरी एनर्जी, दूसरा है commercial and non commercial energy और तीसरा है renewable and non renewable energy. तो हम लोग सबसे पहले इसका क्लासिफिकेशन कर लिए, उसके बाद अब हम हम लोग जानेंगे कि एनर्जी होती क्या है, एनर्जी वास्तव में क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग इसके परिभाषा की बात करते हैं। तो एनर्जी का शाब्दिक अर्थ कार्य संपादन क्षमता से है। एनर्जी का शाब्दिक अर्थ कार्य संपादन क्षमता से है। कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा के बिना कोई भी कार्य करना या होना संभव नहीं है। वर्तमान में भी मशीन या यंत्रों को चलाने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। मतलब अब इस परिभाषा से आप समझ सकते हैं कि ऊर्जा के माध्यम से हम कोई भी कार्य संपन्न कर सकते हैं। ये समझ लीजिए कि अगर ऊर्जा नहीं है तो अगर ऊर्जा नहीं है तो हम कोई भी कार्य, चाहे तो मनुष्य द्वारा हो, चाहे पेड़ पौधे द्वारा हो, चाहे जानवर द्वारा हो, मतलब इस सृष्टि में कुछ भी अगर होता है तो सिर्फ और सिर्फ संभव है किसके द्वारा? ऊर्जा के द्वारा। ऊर्जा को हम लोग तीन भागों में विभाजित करते हैं। प्राइमरी एंड सेकेंडरी एनर्जी पहला है, मैंने दूसरा वाला आपको क्लासिफिकेशन में बता ही दिया है। तो अगर हम प्राइमरी एनर्जी की बात करते हैं तो प्राइमरी ऊर्जा वे स्रोत हैं जो प्रकृति में पाए जाते हैं, जैसे कोयला, प्राकृतिक गैस, बायोमास, पृथ्वी के अंदर उपलब्ध तापीय ऊर्जा, पृथ्वी पर उपस्थित रेडियो पदार्थ से परमाणु ऊर्जा इत्यादि। मतलब प्राइमरी प्राइमरी एनर्जी से आप सिर्फ और सिर्फ यही समझिए जो कि हमारे प्रकृति में पाए जाते हैं, प्रकृति में पाया जाता है, फिर उसको हम लोग संशोधित करके किसी दूसरे ऊर्जा में कन्वर्ट करके हम लोग उसका उपयोग करते हैं। जैसे कोयला है तो कोयले को पहले हम निकालते हैं, उसको जलाते हैं, जलाने के बाद उससे हम क्या प्राप्त करते हैं? ऊष्मा ऊर्जा प्राप्त करते हैं। दूसरा प्राकृतिक गैस है, प्राकृतिक गैस को भी हम लोग पहले भूमंडल से प्राप्त करते हैं, जो ज़मीन से खुदाई होती है और उसका फिल्ट्रेशन होता है, उसके बाद जो भी हमको पेट्रोल डीजल जो भी मिलता है उसको हम लोग उपयोग में लाते हैं, फिर उससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं। बायोमास का मतलब ये है कि जैसे हम लोग हमारे वातावरण में, हमारे पूरे इन्वायरमेंट में जो भी उपस्थित है, जैसे खरपतवार, आप लोग जानवरों का वेस्टेज हो गया, गोबर हो गया इत्यादि, तो उनसे भी हम लोग क्या करते हैं, एक ऊर्जा प्राप्त करते हैं। उनको किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे रूप में परिवर्तित करके हम लोग ऊर्जा प्राप्त करेंगे और उससे हम कार्य करते हैं। सेकेंडरी एनर्जी क्या होती है? प्राथमिक ऊर्जा स्रोत ज़्यादातर औद्योगिक उपयोगिता में द्वितीयक ऊर्जा में परिवर्तित होते हैं, जैसे कोयला, तेल तथा गैस भाप एवं विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होते हैं। इस प्रकार भाप तथा विद्युत ऊर्जा, भाप तथा विद्युत ऊर्जा ऊर्जा के द्वितीयक स्रोत हैं। मतलब वही बात, जैस जब हमने कोयला वगैरह प्राप्त किया, फिर प्राप्त होने के बाद जब वो प्राप्त हुआ तो वो प्राथमिक स्रोत कहलाएगा, और जब प्राप्त होने के बाद उसको हम ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करेंगे तो वो हमारा सेकेंडरी एनर्जी कहलाएगी। ऊष्मा जब निकलेगी वहाँ से तो उसको हम सेकेंडरी एनर्जी कहेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करते हैं commercial and non commercial energy की। तो कमर्शियल से आप लोग को पहले ही समझ में आ रहा होगा कि कमर्शियल का मतलब ये है कि लेन देन का, वाणिज्य जगत से ये संबंधित है। मतलब वह ऊर्जा स्रोत जो बाजार में निश्चित कीमत पर उपलब्ध होते हैं वाणिज्यिक ऊर्जा कहलाते हैं। वाणिज्यिक ऊर्जा बिजली, कोयला तथा शुद्ध पेट्रोलियम से बने उत्पाद के रूप में उपलब्ध रहते हैं। तो कमर्शियल एनर्जी का सीधा सीधा मतलब ये है कि जैसे हम लोगों ने कोला, कोयला प्राप्त किया, कोयले से फिर हम लोगों ने एनर्जी बनाई, बिजली बनाई। तो बिजली को जब हम लोग खरीद फरोख्त करेंगे तो जो खरीदने से हमको ऊर्जा प्राप्त होगी, जो खरीदने से हमको ऊर्जा प्राप्त होती है उसको हम लोग कमर्शियल एनर्जी कहेंगे। नॉन कमर्शियल एनर्जी की बात करें तो वह ऊर्जा स्रोत जो किसी निश्चित कीमत पर उपलब्ध नहीं है उसे अवाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत कहते हैं। अवाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत के रूप में जलाने वाली लकड़ी, पशुओं का मल, कृषि अपशिष्ट पदार्थ जैसे ईंधन शामिल हैं। इस प्रकार के ईंधन पारस्परिक रूप से इकट्ठा किया जाता है, खरीदा नहीं जाता है। मतलब ये है कि भाई हम लोगों ने कोयला वगैरह तो लाया, उससे हमने बिजली बनाया, तो फिर उसको बेचा, फिर उसको हमने बेचा और ख़रीदा, तो वो जो एनर्जी है, वो जो हमको ऊर्जा प्राप्त हुई है वह कमर्शियल एनर्जी के रूप में हमको मिली है। लेकिन कुछ एनर्जी के स्रोत ऐसे होते हैं, कुछ ऊर्जा के स्रोत ऐसे होते हैं जिनको हम लोग खरीदते नहीं हैं, बस उसको मेहनत करके इकट्ठा करते हैं। इकट्ठा करने के बाद उसको हम लोग दूसरे रूप में परिवर्तित करके ऊर्जा प्राप्त करते हैं। जैसे लकड़ी, पेड़ पौधों से हम लोग को लकड़ी मिलता है, लकड़ी को जलाते हैं, उष्मा प्राप्त होता है, एक प्रकार की ऊर्जा है। उसके बाद पशुओं का मल, पशुओं के मल से हम लोग क्या बनाते हैं, आ, जलाने के लिए उपली वगैरह बनाते हैं। तो उपली से हमको जो भी ऊर्जा प्राप्त होती है, उष्मा ऊर्जा प्राप्त होती है, उसका हम लोग उपयोग करते हैं। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं renewable and non renewable energy. तो रिन्यूएबल एनर्जी क्या है? नवीकरणीय ऊर्जा वह ऊर्जा है जो अच्छे ऊर्जा स्रोतों से प्राप्त किए जाते हैं तथा इस प्रकार की ऊर्जा स्रोत की कभी समाप्त नहीं किया जा सकता है, जैसे पवन ऊर्जा, सोलर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, जल ऊर्जा आदि ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत हैं। इस प्रकार की ऊर्जा की खासियत यह है कि इसका उपयोग बिना किसी प्रदूषण उत्पन्न किए किया जा सकता है। भाई नवीकरणीय ऊर्जा क्या है? नवीकरणीय ऊर्जा का मतलब रिन्यू रिन्यूएबल एनर्जी क्या है? जो कभी एनर्जी ख़त्म ही नहीं होती है, उससे जो ऊर्जा प्राप्त होता है, जैसे सूर्य का प्रकाश, सूर्य के प्रकाश से हम ऊर्जा प्राप्त करते हैं, उसको किस प्रकार यूटिलाइजेशन करते हैं कि भाई कपड़ा वगैरह सुखाना है, सोलर सेल में हम लोग उसका उपयोग करते हैं, पेड़ पौधे भी इसका उपयोग करते हैं अपना भोजन बनाने के लिए। तो ये सब ऊर्जा के स्रोत ऐसे हैं जो कि अच्छे ऊर्जा, ये कभी ख़त्म नहीं होने वाले हैं। आप आ, जल ऊर्जा को ही ले लीजिए, उसके बाद टाइडल मतलब समुद्री ऊर्जा को ले लीजिए, ये सब ऐसे प्रकार की ऊर्जा हैं जो कि ये कभी ख़त्म नहीं होने वाले हैं और इनका उपयोग हम लोग निरंतर करते रहेंगे। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी, गैर नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत एक पारस्परिक जीवाश्म ईंधन है, जैसे कोयला, तेल, गैस, जो समय के साथ समाप्त हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही। आप लोग नोट्स वगैरह तैयार करते रहें और आगे हम लोग वीडियो ऐसे आपको भेजते रहेंगे। थोड़ा सा वीडियो लेट हो गया, इसके लिए आप लोग ज़्यादा चिंतित न रहिए। आज से वीडियो एकदम रेगुलर रहेगा, रेगुलर रहेगा और मैं आपसे भी उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग निरंतर नोट्स तैयार करते रहेंगे और जिससे कि परीक्षा में आसानी हो। धन्यवाद।